हिमाचल, इस प्रदेश का नाम जैसे ही जहन में आता है तो हरी भरी वादियाँ, खूबसूरत पहाड़ पर्वत, खूबसूरत सा वेदर और इसके साथ साथ ही बहुत सारी चुनौतियाँ भी हमारे सामने जहन में आ जाती हैं। तो हमारे लिए तो ये सब कहना बड़ा आसान है कि ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए था, लेकिन अगर आप सरकार में हैं तो आपको सरकार में रहते हुए कैसे कैसे चुनौतियों का सामना करना पड़ता है जो कि एक आम आदमी को पता नहीं चलता और हमें पता होना चाहिए। तो इन सारी बातों की जानकारी अगर सही तरीके से कोई दे सकते हैं तो वो हैं माननीय मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश जयराम ठाकुर। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम मुख्यमंत्री के पास अनुरोध करते हैं और उनके पास चलते हैं और उनसे जानते हैं कि प्रदेश में हालिया स्थिति कैसी है, उनकी आगे के लिए क्या योजना है। तमाम सवालातों के साथ सबसे पहले हम PTC News में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का स्वागत करेंगे। बहुत बहुत स्वागत सर आपका।
जी धन्यवाद, धन्यवाद, thank you.
सर, सबसे पहले तो सीएम बनने से लेकर अब तक के कार्यकाल को आप किस तरह से देखते हैं और कितना सफल मानते हैं, ये बताइए।
देखिए, साढ़े तीन वर्ष का कार्यकाल जो हिमाचल प्रदेश में हमारी पार्टी का, हमारी सरकार का रहा, आ, मैं समझता हूँ कि बेहतरीन रहा है।
जी। जी। हम्म।
बहुत बड़े संकट के दौर में से हम गुजरे, जो कोविड का दौर, और उसके बावजूद भी हिमाचल प्रदेश में हर क्षेत्र में विकास, चाहे वो क्षेत्र कहीं का है, ऊपर का है, नीचे का, सारी भावनाओं का सम्मान करते हुए जो एक बात रहती थी आज से पहले, उन सारी बातों को क्षेत्रवाद की बातों से दूर हिमाचल प्रदेश में लेकर के हमने विकास करने की कोशिश की और उसमें कह सकता हूँ कि सफलतम कार्यक्रम आज तक का ऐसे संकट के बावजूद भी हमारा रहा है, ये मैं कह रहा।
बिल्कुल सर। हम्म। जी। हम्म। अच्छा। जी बिल्कुल सही सर। आ, चूंकि आपने साढ़े तीन साल तक इतनी मेहनत की तो नेचुरली आपको पता होगा, ऐसी कोई तीन उपलब्धियां आपकी जो आपने सोची हो और जनता तक पहुंची हो और जनता को उसका फायदा हुआ हो, हम जानना चाहेंगे।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि हिमाचल प्रदेश में जो हमारे बुजुर्ग लोग हैं
जी। जी।
उनके लिए पेंशन का प्रावधान, ये हमारी कैबिनेट का पहला निर्णय था, जहां हमने सत्तर साल से ऊपर सभी बुजुर्गों को पेंशन देने का प्रावधान किया, आय सीमा में छूट दे करके।
मैं उसी पे आ रही। जी।
और अब उससे आगे बढ़ करके हमने महिलाओं के लिए, माताओं बहनों के लिए ये आय सीमा में छूट देने का प्रावधान पैंसठ वर्ष तक कर लिया।
जी।
पैंसठ वर्ष से ऊपर जितनी भी माताएं बहनें हैं उनको पेंशन का प्रावधान।
अच्छा।
एक तो पहले ये कि बुजुर्गों के प्रति सम्मान, देवभूमि हिमाचल प्रदेश जाना जाता है और ऐसे में हमारे बुजुर्गों का सम्मान, उनका आदर, उनके प्रति आदर का भाव व्यक्त करने के लिए एक बहुत बेहतरीन एक माध्यम हमने इस प्रकार से चुना।
जी। जी। हम्म। जी। बिल्कुल। जी सर।
और उसके पश्चात दूसरा, हिमाचल प्रदेश में मातृशक्ति को और मजबूत करने की दृष्टि से विशेष तौर से जिसमें मैं कह सकता हूँ कि पूरे देश भर में जहाँ आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उज्ज्वला योजना की शुरुआत की, गैस का चूल्हा गरीब आदमी के घर में पहुँचे, हमारी माताएं बहनें हमारे लिए खाना बनाती हैं, पर्यावरण के कारण जो है धुएं के कारण उनका स्वास्थ्य खराब होता है, इस भाव के साथ एक बहुत महत्वपूर्ण योजना शुरू की और उसी योजना को आगे बढ़ाते हुए हमने हिमाचल प्रदेश में गृहिणी सुविधा योजना शुरू की।
हम्म। हम्म। जी। अच्छा।
और इस गृहिणी सुविधा योजना के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश में तीन लाख पंद्रह हजार घरों में गैस का चूल्हा दिया।
जी।
हिमाचल पूरे देश भर में एक ऐसा राज्य है जहां एक भी घर ऐसा नहीं है जहां गैस का चूल्हा नहीं है।
अच्छा। अरे वाह।
हर एक हर एक घर में गैस का चूल्हा पहुंचाने में हमने सफलता हासिल की।
जी।
तीसरा महत्वपूर्ण, मनुष्य का स्वास्थ्य अच्छा रहे, ये हम एक अपेक्षा करते हैं, उम्मीद करते हैं, सब लोग स्वस्थ रहना चाहते हैं, लेकिन फिर भी उसके बावजूद अगर किसी को बीमारी हो जाती है उसके इलाज के लिए मदद करना, उसके लिए जैसे आयुष्मान भारत आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश के लिए शुरू की, जिसमें पाँच लाख रुपए का हेल्थ कवर, और उसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने देखा कि हिमाचल प्रदेश में आयुष्मान भारत के अंतर्गत लगभग बारह लाख बाईस लाख लोग बाईस लाख लोग कवर हो रहे हैं, लेकिन आबादी हमारी बहत्तर लाख है, यानी कि पचास लाख पॉपुलेशन हमारी उसमें कवर नहीं हो पा रही थी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म। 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 जी। अच्छा, ओके।
हमने वो पचास लाख लोगों के लिए हिमाचल की अपनी एक योजना की शुरुआत की स्वास्थ्य के इसमें विभाग में, और उस योजना का नाम हिम केयर रखा।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
और हिमाचल प्रदेश के ऐसे गरीब लोग जो अपने इलाज करने के लिए लाचार हो जाते थे, बेबस हो जाते थे, बिना इलाज के वो बहुत पीड़ा के दौर में से इस दुनिया से चले जाते थे, उनके लिए मुफ्त का इलाज करना, ये एक बहुत महत्वपूर्ण योजना जिसमें अभी तक हम लगभग एक लाख पचास हजार से ज़्यादा गरीब लोगों का मुफ्त इलाज करके उनको स्वस्थ करके घर में भेजने में सफल हुए, कामयाब हुए।
जी। हम्म। जी। जी। अच्छा। जी।
तो ऐसी अगर तीन योजनाओं का अगर हम जिक्र करें तो मैं समझता हूँ कि ये तीन योजनाएं योजनाएं बहुत हैं, नए इनिशिएटिव्स हमने हिमाचल प्रदेश में लिए।
हम्म।
हमने चली चलाई योजनाएं जो चली हैं वो तो चल रही हैं, लेकिन इसके अलावा नए इनिशिएटिव्स के साथ हमने हिमाचल प्रदेश में काम किया।
जी।
उसमें बहुत सारी योजना है।
हम्म।
जनमंच है, लोगों का समस्या का समाधान मौके पर हो, उसके लिए जनमंच का एक हमने एक नया एक हमने कार्यक्रम शुरू किया, उसका एक बहुत पॉपुलर कार्यक्रम है पूरे देश भर में।
हम्म। अच्छा।
ऐसा कहीं नहीं है कि लोगों की समस्याओं के समाधान करने के लिए मंत्री और सारे अधिकारी एक महीने के एक दिन जो है वो गांव में जाएंगे, गांव में पहले ही जा करके उसके सूचना खुद खुद गांव में जाएंगे, गांव में वहां पर सभा लगाएंगे और जो शिकायत करने वाला उसके सामने माइक दे दिया जाएगा, वो माइक पर अपनी समस्या का जिक्र करेगा और अधिकारी आमने सामने वही मौके पर समस्या का समाधान करना।
अच्छा। खुद जाएंगे गांव में। हम्म। जी। अच्छा। अच्छा। मतलब जो भी होगा आमने सामने होगा। अच्छा।
जनमंच एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम हिमाचल प्रदेश में उस दृष्टि से रहा है।
हाँ। ठीक ठीक ठीक।
और ऐसे बहुत सारे बहुत सारे जिसको मैं कह सकता हूँ कि सहारा योजना, ऐसे गरीब बीमार लोग जो जो बेबस हैं, बिस्तर पर हैं, चल नहीं सकते हैं, ज़िंदगी में ऐसी बीमारी के, के साथ उनको जूझना पड़ रहा है, मदद करने के लिए दूसरे आदमी को उनके पास उपलब्ध रहना पड़ता है।
हम्म। जी।
ऐसे जितने भी मरीज है, चाहे वो किडनी के पेशेंट है, कैंसर का पेशेंट है, चाहे वो पैरालिसिस जिसको हुआ है, जिसको या पैरालिसिस के अलावा ब्रेन हेमरेज हुआ है, कुछ भी उस तरह से जो चल नहीं सकता है, बिस्तर पर पड़ा है, उसके अकाउंट में हम हर महीने के तीन हज़ार रुपये उसकी मदद के लिए डाल रहे हैं, ताकि उसके लिए उसके थोड़ी मदद उसकी हो सके।
अच्छा, ओके। ओके।
ऐसी बहुत सारी योजनाओं के माध्यम से हमने हिमाचल प्रदेश में एक नई योजना की अभी हमने अभी हमने शुरू शुरुआत की है कि बेटी हमारे जब शादी करती है तो उसके जीवन में बहुत बड़ा वो परिवर्तन होता है, दूसरे घर में जाना।
जी। बिल्कुल सर। हम्म।
तो गरीब परिवार की जो बेटियां हैं, जो बीपीएल परिवार की हैं, किसी भी कैटेगरी, चाहे जनरल कैटेगरी है, चाहे ओबीसी है, चाहे वो शेड्यूल कास्ट है, सब बीपीएल परिवार की बेटियों की शादी के दिन हम इकतीस हजार रुपये शगुन के रूप में जो है उन बेटियों को हम देने का हमने अभी इस बजट में जो पीछे बजट हमने प्रस्तुत किया उसमें हमने प्रावधान किया।
हम्म। जी। अच्छा। ओके। जी।
ये स्कीम हम अभी बहुत जल्दी हम शुरू करने वाले हैं।
जी जी जी। मतलब काफ़ी कुछ मैं वही सुन रही थी बड़े ध्यान से कि यही चीज़ें जानने हम आए थे कि कई बार जनता तक चीज़ें पहुंचती नहीं हैं। सर, अब जैसे आ, हिमाचल कैबिनेट की बैठक हुई एक अहम अभी, तो उसमें भी कुछ एक अहम फैसले आपने लिए हैं, वो भी मैं अगर जो जो सबसे प्रमुख है, जो एकदम आप जनता को भी बताना चाहेंगे, ऐसा कोई फैसला?
नहीं, पिछले कल कैबिनेट की बैठक थी।
हाँ, हाँ।
कैबिनेट की बैठक में महत्वपूर्ण निर्णय हमारे बहुत सारे चीज़ों को लिए हुए के लिए हमने किए हैं हिमाचल प्रदेश में, और उसमें प्रमुख रूप से जो डेवलपमेंट से रिलेटेड हैं, Specific area specific, constituency specific, जैसे जुबल कोटखाई एक हमारा विधानसभा क्षेत्र है, तो वहाँ पर एसडीएम के ऑफिस की खोलने की घोषणा करने की हुई थी, उसको अप्रूव किया हमने।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी जी। अच्छा। हम्म हम्म।
और ऐसे ही हमने आनी विधानसभा क्षेत्र के निर्माण में एसडीएम के ऑफिस खोलने का पिछले कल हमने निर्णय लिया, हमने अनाउंस किया था।
जी, अच्छा।
और उसके साथ महत्वपूर्ण निर्णय हमने कोविड से रिलेटेड लिया पिछले कल।
हम्म हम्म। हाँ।
वो महत्वपूर्ण निर्णय ये है कि दो तारीख से हमारे हिमाचल प्रदेश में दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के स्कूल खोलने का निर्णय हमने लिया, क्योंकि कोविड के मामलों में अब देख रहे हैं हम काफ़ी कमी आई है।
हम्म हम्म। जी, मैं इस पे आ रही जी। जी जी।
ऐसी सूरत में बच्चे जो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं वो तो उनने किया, लेकिन फिर भी हमने इस बात इस बात को देखा कि बहुत बड़े स्तर पर बच्चे जो है वो जैसी पढ़ाई जो एक्चुअल क्लासरूम में जा कर के करते थे उसमें वो संभव नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल सर।
आप नहीं उम्मीद कर सकते हैं कि वर्चुअल क्लासेस और लगा करके उस तरह से हो सकता है।
बिल्कुल सर। हम्म। आंखों को भी जोर पड़ा।
बहुत बच्चों के इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, लेकिन फिर भी एक हालात ऐसे थे, एक परिस्थिति ऐसी थी जिसके कारण हमको ये ऑनलाइन क्लासेस का एक प्रावधान हमको चलाना पड़ा और सफलतापूर्वक हिमाचल प्रदेश में हमने चलाया है।
जी जी जी। हाँ जी जी जी। हम्म। जी। जी।
तो अब हमने ये दो तारीख से ही निर्णय लिया कि हम स्कूल को खोलेंगे।
हम्म हम्म। तो अ, सारी क्लासेस एक साथ खोल रहे हैं क्या?
नहीं, अलग अलग है उसमें।
अच्छा अच्छा।
हमने अभी निर्णय ये किया है कि पाँचवीं, आठवीं और उसके बाद दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, ये क्लासेस हमने खोलने का निर्णय किया।
अच्छा, ओके, धीरे धीरे ग्रेजुअली।
हाँ, धीरे धीरे हम उसके बाद कोचिंग सेंटर जो हमारे बच्चों के पेरेंट्स का भी आग्रह था, बच्चों का भी आग्रह था कि हम जो है पिकअप नहीं कर पा रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस में, तो कोचिंग का क्लासेस की उसमें एसओपी हमने जारी किया है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ओके।
एसओपी जारी करने के साथ साथ में उसमें कोचिंग क्लासेस भी अब शुरू कर रहे हैं।
सर, अब थोड़े से कोरोना की बात कर लेते हैं। अभी आपने चूंकि मुद्दा उठाया, आ, सर, आ, इस कोविड के दौर में भी, दूसरे दौर में भी हमने देखा कि किस तरह से केसेस आए। अच्छा, जैसे ही यहाँ पे सरकार ने आपने ढील दी, जिस तरह से पर्यटक यहाँ पर आए और जिस तरह से बाढ़ आई, इसको लेकर केंद्र सरकार तक ने चिंता जताई, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं और इसको आप कैसे कंट्रोल करेंगे सर? क्योंकि पर्यटकों का आना रोकना मुल्क मतलब मुश्किल है, तो कैसे देख रहे हैं आप? क्या अब आम जनता को खुद समझना होगा कि ये नहीं ऐसा होना चाहिए?
देखिए, काफ़ी देर के बाद एक ऐसी स्थिति आई, कोविड के केसेस कम हुए और लोग घरों में रुके थे, घरों से बाहर नहीं जाना हुआ था लंबे अरसे से।
हाँ जी। हम्म। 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 हम्म।
एक अवसर उनको लगा कि अब कोविड कम हुआ है और ऐसी सूरत में अब निकलना चाहिए, घूमना चाहिए, परिवार के साथ निकलना चाहिए।
हम्म। और सारे निकल गए सर। <laughs> जी।
और हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश एक बहुत फेवरेट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
लोग बहुत दूर दूर से आते हैं हिमाचल प्रदेश में और यहाँ आनंद लेते हैं।
हम्म। जी जी। जी।
और अब हमने भी हिमाचल प्रदेश में जो बॉर्डर की जो हमारी रिस्ट्रिक्शंस थी हमारे कोविड के दौरान, उनको भी हमने अब जो है वो वापस ले लिया है, क्योंकि लंबे समय तक रिस्ट्रिक्शन लगाना वो भी संभव नहीं है, क्योंकि आने जाने वाले लोगों को बहुत बड़ी उसकी परेशानी होती है, कठिनाई होती है।
जी जी। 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 जी।
ऐसी सूरत में दूसरा हमारा टूरिज्म सेक्टर बिल्कुल ही सिंक कर गया था आर्थिक दृष्टि से।
हम्म। बिल्कुल।
बहुत सारे लोग इसमें, बहुत सारे नौजवान इसमें हम हमारे रोज़गार से जुड़े हुए हैं और बहुत सारे लोगों का आर्थिक दृष्टि से ये व्यवसाय है उनके लिए।
हाँ। जी। हम्म।
तो ऐसे में हिमाचल प्रदेश में हमने जैसे ही रिस्ट्रिक्शन खोली तो बड़ी संख्या में टूरिस्ट आया, पूरे देश से, विदेश से भी।
हम्म। हम्म।
और कई जगह इस बात को देखने को, ये बात देखने को मिली कि ज़रूरत से ज़्यादा लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए। तो स्वाभाविक रूप से मौसम अच्छा था, माहौल अच्छा था, कोविड कम हुआ था, तो ऐसे में लोग यहाँ आकर के भी कमरे में रहेंगे तो ऐसा उनको उचित नहीं लगा, उनको लगा कि हम भी खुले में घूमें।
जी। <laughs>
तो जहाँ घूमने निकले तो उसमें उनका थोड़ा क्राउड की शेप में दिखा।
जी। जी। हाँ।
जैसे ही ये सारी सिचुएशन हमने एसेस की तो तुरंत हमने डिप्टी कमिश्नर्स और एसपी की सारी बैठक की और बैठक करने के बाद उन, उनको आदेश दिए हमने कि आप सारे सिस्टम को, अब क्योंकि टूरिस्ट को रोकना उचित नहीं है और उनके साथ ठीक प्रकार से हम व्यवहार कर रहे हैं, उस बात को सुनिश्चित करने के लिए उसको रेगुलेट कैसे कर सकें, क्राउड ज़्यादा ना हो, अगर लोग आ रहे हैं, घूम रहे हैं तो उनको रेगुलेट करें।
हम्म। हम्म। हाँ। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
रेगुलेट करने के साथ साथ में कोविड के नियमों का उनको पालन करने के लिए आग्रह करें।
जी। हम्म।
हमने ये भी कहा कि किसी ने अगर मास्क नहीं पहना है तो मास्क उसको देने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट के पास ही मास्क दे रखे कि आप ही दीजिए, आप ही उनको मास्क दीजिए।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
अगर किसी के पास मास्क है, लगाया नहीं है, तो उसके आग्रह उससे आग्रह करिए कि आप मास्क लगाइए।
जी। जी।
और सोशल डिस्टेंसिंग के लिए पर्टिकुलरली हमने कहा कि जब क्राउड होगा तो उसको रेगुलेट करो, तो लोगों को बोलें कि भी थोड़ा फासले में रह करके घूमें फिरें, लेकिन उसके बावजूद आ, किसी को रोकना उचित नहीं है और उसका असर दिखा भी है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
जी जी।
अच्छा, ओके, जी। अब हम चुनावों की बात करते हैं सर। अब अगले साल जैसे चुनाव हैं, विधानसभा चुनाव हैं, मंडी अ, मंडी अ, संसदीय सीट पर भी चुनाव हैं, तो कैसी तैयारी आप देख रहे हैं और कितना प्रिपेयर आप महसूस कर पा रहे हैं इस वक्त?
देखिए, जहाँ तो जनरल इलेक्शन की बात कहें हम, वो तो अगले साल दिसंबर में भी तक है, वक्त है अभी।
जी। जी, लेकिन हाँ, लेकिन फिर भी थोड़ा हाँ।
लेकिन अभी फिलहाल हिमाचल प्रदेश में हमारे पास चार उपचुनाव हैं, एक लोकसभा का और तीन विधानसभा के, और उसमें से जो तीन विधानसभा के हैं, दो उसमें कांग्रेस के विधायक थे, जहां वरिष्ठ विधायक थे, वीरभद्र सिंह जी की सीट खाली हुई है पूर्व मुख्यमंत्री की, और पूर्व मंत्री सुजान सिंह पठानिया की भी सीट खाली हुई है।
जी, हाँ, जी जी। हम्म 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 हम्म। जी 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 जी। हम्म हम्म। जी जी।
आ, उस दृष्टि से एक सीट हमारी नरेंद्र बरागटा जी, वो भी पूर्व मंत्री रहे हैं, अब चीफ व्हिप थे, और उनकी सीट खाली हुई है।
हाँ हाँ हाँ। जी जी जी। जी जी जी।
आ, तो हम पूरी तैयारी के साथ उसमें निकलेंगे और निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि हम जीतेंगे भी, निश्चित रूप से हम जीतेंगे, जीत हासिल करेंगे।
जी जी जी। जी जी। चूंकि आप जीतने की बात कर रहे हैं तो ये नेचुरली जनता का सवाल है जो मैं आपसे पूछ रही हूँ। यहाँ का जो रिवाज है सर, सरकार जो है वो हर पाँच साल में बदलती है, तो जैसे अब अगर अब पिछले इतिहास को अगर हम देखें तो भले कांग्रेस है चाहे बीजेपी है, वो रिपीट नहीं हुई है सर, तो आप इस बार क्या सोच रहे हैं?
अब की बार रिवाज बदलेंगे, अब की बार पुराना रिवाज है वो पुराना दौर था वो हो गया, और हिमाचल प्रदेश में तमाम संभावनाएं हमारे पास हैं हिमाचल प्रदेश में सरकार को रिपीट करने की।
<laughs> चलिए। जी जी जी। <laughs> हाँ। अच्छा। जी।
सरकार के खिलाफ कोई बड़ा मुद्दा नहीं है जिस मुद्दे को लेकर के कांग्रेस के लोग कुछ कर सकें, कुछ कह सकें।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
छोटी बातों को लेकर कहते रहते हैं, वो कहें, कहेंगे, विपक्ष है और स्वाभाविक रूप से अपनी भूमिका उनको निभानी है।
जी।
लेकिन हिमाचल प्रदेश में साढ़े तीन वर्ष से ज़्यादा का ये हमारा कार्यकाल जो गुजरा है, बहुत संकट के दौर के बावजूद भी बहुत चैलेंजिंग रहा।
हम्म। जी जी, चैलेंजिंग रहा,
कोई चीफ मिनिस्टर ऐसे दौर में से नहीं गुजरा जिस <clears throat> दौर में से हम गुजरे हैं इस कोविड के कारण।
सही बात है। हम्म हम्म
तो इसलिए फिर भी मैं इस बात को ज़रूर कहूँगा कि चुनाव चुनौती तो है, निश्चित रूप से है, लेकिन फिर भी हम सामना करेंगे और उसमें जीत हासिल करेंगे।
हम्म। जी। एक चीज सर है, चूंकि हिमाचल से ही चूंकि ताल्लुक रखते हैं, जो एकदम केंद्र पे शीर्ष पदों पर बैठे हैं, अगर हम जेपी नड्डा की बात करें, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, और अभी अनुराग ठाकुर हैं, तो ऐसे पदों पर जो हमारे यहाँ से इस प्रदेश से लोग बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं आपके लिए भी क्या ये एक बहुत बड़ा चैलेंज के तौर पर है कि चूंकि वो लोग वहाँ पर हैं तो आपके लिए भी यहाँ का जीतना और यहाँ पर सत्ता पर बने रहना बहुत बड़ा एक वो रहेगा, प्रतिष्ठा का सवाल।
देखिए, जहाँ तक आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी की बात है, हमारे लिए गर्व का सम्मान मतलब ये विषय है।
हम्म। जी। जी।
हिमाचल छोटा प्रदेश होकर के भी जो पार्टी आज देश की नहीं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, उस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
हम्म। जी।
ये हमारे लिए बहुत प्रसन्नता का विषय है।
जी।
और इसी के साथ साथ में हिमाचल जैसे छोटे प्रदेश से कैबिनेट में मंत्रिमंडल में स्थान हासिल करना ये भी एक महत्वपूर्ण है।
हम्म।
ये सारी चीज़ें हमारे प्रदेश के हित के लिए जाती है, प्रदेश के विकास के लिए, प्रदेश के सम्मान के लिए।
जी। जी।
इनको हम अगर जोड़ करके देखें तो निश्चित रूप से इन चीज़ों का लाभ होगा। और इनको चुनौती के रूप में तो हमारे यहाँ पर इस तरह की परिस्थिति है नहीं, सब अपने अपने काम है।
हाँ। जी।
हमारा काम डिवाइडेड है, हम काम अपने अपने हिसाब से, मुझे यहाँ के जो प्रदेश के दायित्वों के साथ जहाँ जिम्मेवारी दी गई है हम उसका निर्वहन कर रहे हैं।
जी। हम्म।
अनुराग जी केंद्रीय मंत्री के नाते एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी पूरे देश के लिए पार्टी को मजबूत करने की भूमिका निभाते हुए यहाँ तो ऐसा हमारे लिए सौभाग्य कि ऐसा क्षण, मुझे लगता है कि ऐसा ऐसा वक्त हिमाचल प्रदेश को आया नहीं जब इतने महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रदेश में सरकार आपकी, देश में सरकार आपकी, देश की सरकार में भागीदारी आपकी, प्रदेश की सरकार में और उसके बाद केंद्र में पार्टी में शीर्ष स्थान पर है, तो इसलिए खुशी की बात है।
जी। वही मैं कह रही थी, हाँ, शीर्ष पदों पर सब हैं। हाँ। जी। जी जी बिल्कुल। हम्म। वही बात है। <laughs> तभी प्रतिष्ठा की बात आ रही है। जी। जी। जी जी। बिल्कुल सर, मेरा आखिरी सवाल, आपकी जो छवि है वो एक बड़े सिंपल, सोबर और साफ सुथरे मुख्यमंत्री की छवि है, जो हमने जो जाना है, तो इस साफ सुथरी छवि के भी कई कई बार कुछ चुनौतियां झेलनी पड़ती हैं, तो क्या आपको ऐसी किसी परिस्थिति का कभी सामना करना पड़ा है?
देखिए, ऐसा होता है कि हम यहाँ हिमाचल प्रदेश में रहते हैं, हिमाचल पहाड़ी प्रदेश है, यहाँ की एक संस्कृति है, एक संस्कार है, देवभूमि के नाते हिमाचल प्रदेश की एक पहचान है।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म।
ऐसी परिस्थिति में यहाँ की संस्कृति के विपरीत काम करना वो उचित नहीं है।
जी। जी।
हमको सहज होकर के, सरल होकर के काम करना अच्छा लगता है और मेरे स्वभाव का भी हिस्सा है।
हम्म। जी।
और यही एक कारण है जिसमें मैं कह सकता हूँ कि पिछले जो परीक्षा के दौर जितने भी आए, हमने लोकसभा के चुनाव में हिमाचल प्रदेश में बहुत बड़ी जीत हासिल की, चारों सीटों पर जीते, सबसे ज़्यादा वोट शेयर पूरे देश भर में हिमाचल प्रदेश का लोकसभा के चुनाव में, और उसके साथ में हिमाचल प्रदेश की अठासठ की अठासठ सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लोकसभा के चुनाव में जीती, जो कांग्रेस के समय में भी नहीं हुआ, ना बीजेपी के समय में पहले हुआ।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ, बिल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल।
और उससे आगे बढ़ करके हिमाचल प्रदेश में उपचुनाव आए, उपचुनाव हमने दोनों सीटों पर धर्मशाला और पच्छाद दोनों विधानसभा क्षेत्र में वो जीते, पंचायत के चुनाव में हम जीते, नगर परिषद के चुनाव में हम जीते, नगर पंचायत के चुनाव में हम जीते।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे में इस बात को कह सकता हूँ कि नुकसान देने वाली चीज़ नहीं है।
हम्म।
इतना है कि लोगों को कई बार ऐसा कुछ अपने हिसाब से लगता है कि मैं परिवर्तन करूं, मैं परिवर्तन करना उचित नहीं समझता हूं, मैं इसी भाव के साथ चलना चाहता हूं, मैं हूं जिस तरह का हूं और जब लोगों ने स्वीकार किया है तो परिवर्तन करने की ज़रूरत क्या है, और सहज होकर के हम आगे काम करेंगे।
<laughs> जी। जी। हम्म। बिल्कुल सही।
लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि हम काम करें, ईमानदारी से काम करें और लोगों की आकांक्षाओं की जनभावना भावनाओं का सम्मान करते हुए हिमाचल प्रदेश के लोगों की सेवा कर सकें, उसके लिए हम काम कर रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। जी, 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 जी। जी, जाते जाते हमारे चैनल के माध्यम से हमारे प्रदेश के और जो जहां पूरी दुनिया में लोग देखेंगे अभी आपको, कुछ संदेश देना चाहेंगे आप?
मैं आपके इस चैनल के माध्यम से, पीटीसी चैनल के माध्यम से विशेष तौर से सभी हिमाचल वासियों को इस बात का मैं ज़रूर कहना चाहता हूं कि बहुत कठिन परिस्थितियों के दौर में से पूरी दुनिया, पूरा देश, पूरा प्रदेश हमारा इस वक्त गुजर रहा है कोविड के इस दौर में से।
जी। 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 जी।
जो संभव हो पाया है वो आपकी सेवा में हमने समर्पित किया है।
जी।
आने वाले समय में भी हिमाचल प्रदेश के लिए समर्पित होकर के काम करने का हमारा लक्ष्य है और उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए आप सबके सहयोग पहले भी मिलता रहा, आप सबका सहयोग आगे भी मिलता रहेगा, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
जी।
और विशेष तौर से अभी भी मुझे इस बात के लिए ज़रूर कहना है कि कोविड ख़त्म नहीं हुआ है, कोविड अभी तक भी है, तीसरी वेव की बातें सुनने को आ रही हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ऐसे में सावधानी के साथ हम काम करें, कोविड के नियमों का पालन करें और कोविड के नियमों का पालन करते हुए हम चाहते हैं कि आप भी स्वस्थ रहें, आपका परिवार भी स्वस्थ रहे, आपके चाहने वाले भी स्वस्थ रहें और हम स्वस्थ होकर के इस प्रदेश में विकास की गति को आगे बढ़ाने में सहयोग करें।
हम्म। जी। हम्म।
इतना ही मुझे कहना है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश जयराम ठाकुर।
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारी तमाम सवालातों का उन्होंने बिल्कुल सही तरीके से और जैसा, जैसे उनके बारे में कहा जाता है बिल्कुल साफ गोई हैं और जो उनके दिल में है वही उनके ज़ुबान पर होता है। तो अगले हफ्ते एक और शख्सियत के साथ हम हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।